हेलो दूसर हो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है, इस ऊडियो में हम देखने वाले देखेगा, आपका बीड के अंदर कौन-कौन से subject होते हैं, और कौन-कौन से subject जो है आपको चुनने होते हैं अगर आपने BA किया है, BSC किया है आपका, या BCOM किया है आपने BSC Agriculture से किया है, य या आपका LT grade exam के लिए ठीक है क्योंकि आपका देखिएगा कुछ आपका BCA माल लिजिएगा आपने कर लिए BTEC कर लिए तो आप जो है कहां पी जादा आपकी chance रहेगे कौन सा subject आपको चुनना चाहिए ठीक है कि यह आपका जो है कम तक सुरू होगा यहाँ पर एक question हो रहा है आपका देखिएगा कि 2022 के अंदर आपको BAD करना चाहिए आप BTC करना चाहिए कुछ question आपके यह भी है कि आपका जादा percentage आपका BAD में बनेगी या आपका BTC के अंदर बनती है practical marks कहां पर जादा दिये जाते हैं तो इन सभी चीज़ों पर हम इसमें चर्चा करने वाले है और यह subject आपको देखना बहुत ही जरूरी है पूरा जो practice set आपका color work के लिए आपका जो है इसमें तयार किया गया पूरा explanation के साथ ठीक है तो यहां पर देखिएगा अलग-अलग subject को बहुत ही अच्छे से explain किया गया इसमें और देखिएगा यहां पर जो है color work के practice set के साथ साथ जो steady guide book आती है चक्सू publication की आप इसको भी ले सकते है काफी अच्छी यह book है इसमें और इसमें लग-बग आपको 2700 important question देखने को मिलेगे आपके पूरा subject wise हो के यह book और practice set कहीं से भी आप ले सकते है कि किसी भी book store से बाकी देखिएगा description वन लिंक या वहां से भी जाके आप इसको जो है online मंगा सकते है चलेगा तो आप जो है एक-एक point को ध्यान से देखेगा यहां पे सबसे पहले यहां पे जो दिया है इसमें देखिएगा अगर आपने BA किया है या आपने जो है BSC home science से किया है तो आपको जो है बेड के अंदर कौन-कौन से subject मिलेगे या आपको जो है कौन सा लेना चाहिए तो आपकी यह subject है देखिएगा इसमें आपका इथियास है भगोल है अर्दसास्त रहे नागरिक सास्त रहे आपका और language में आपका हिंदी इंगलिस और आप संसकर्थ में से कोई भी आप एक ले सकते हो इसके अलावा आपका अलग-अलग जो है इसकूलों में जो है home science भी ह नहीं था तो इसकी जंगे आप कोई और subject भी ले सकते है और देखिएगा जैसे कुछ university में आपका अलग-अलग subject दिया जाते है आपका देखिएगा चार paper जो होते आपके common होते बाकी दो आपको choice करने होते यह माना जाता है कि आपके दो subject ऐसे होने चाहिए जिससे आगे च पास history, geography और आपका economics है BA के अंदर तो मेरा जो combination है बिल्कुल बनना है तो अब मुझे क्या करना चाहिए बीड के अंदर इतियास भुकोल आपका अर्द सास्री नागरिक सास्रम से एक लेना चाहिए और इसके साथ एक मिलेगी मुझे language अब language मैं यहापे जो है हिंदी ले ल subject है आपके पास तो आपका देखीगा sst के लिए आपका combination नहीं बनेगा तो आपका BA में जो है इस से लेने से आपका कोई फाइदा नहीं होगा लेकिन आपको यह subject फिर भी मिलेगा बाकी आपका हिंदी लेने से फाइदा नहीं होगा आपको क्या लेना चाहिए तो आपको English के लिए किसी भी combination की जुरत नहीं होती आगे जाके आप जो है TGT का exam इसी से दे सकते है अकेला subject से और आपका LT grade का भी exam दे सकते है ठीक है अब यहाँ पे देखेगा जिनके पास BA में चार में से कोई भी दो subject रहे हो गरेजिशन में तो आप जो है TGT का भी exam दे सकते है य Hindi या आपका जो है भुगोल या आपका Home Science है तो आपका देखेगा Hindi का भी combination आपका नहीं बनेगा भुगोल का भी आपका SST के लिए जो है नहीं बनेगा तो आपको क्या लेना चाहिए आपको Home Science में ज्यादा मेहनत करनी चाहिए बेड़ के अंदर और आगे जाके आप TGT का exam जो है आप Home Science से देगे और आपका LTE grade का भी exam ठीक है तो ऐसे आप इन में से कोई दो subject चुनना जो आपको आगे जाके help करें ठीक है बाकी अगर आपने देखीगा BSC किया है या आपने BTEC किया है तो आपके पास क्या क्या option रहेगा तो आपके पास option रहेगा आप जो है physics ले सकते है biology ले सकते है या आप math ले सकते है इन चार में से कोई भी आप दो subject ले सकते है ठीक है अगर आपने BTEC किया होगा computer science से तो आप बीड के अंदर computer ले लेना ठीक है इसके साथ साथ आप math ले लेना ठीक है या आप जो है chemistry ले सकते हो दो subject में बाकी अगर आपने BTEC computer science में क इसली बार जो 2008 वाली विकेंशी थी उसमें देखिएगा मुश्किल से मुश्किल 36 से 37 पद जो है भरे गए थे और उसमें देखिएगा 1000 से ज्यादा पद उसमें खाली रह गए थे लिए ऑप कंप्यूटर से दे सकते ओर यहां पिए देखिएगा अगर आपने जो है बेजिकल साइंस का रह सकता है ठीका pernah आप मेरे कोलीज में अगर जो बीकॉम वाले student थे उन्होंने क्या लिया था उन्होंने एक math लिया था एक लिया था sst ठीक है तो यहां पे उनको दो subject मिला था लेकिन वे ना तो देखिएगा tct या आपका इल्टीग्रेड का exam sst से दे सकते हैं ना बीकॉम वाले math से दे सकते हैं तो अब उनको अकेला औ अकेला आपका जो है account से देना पड़ता है थोड़ा सा commerce वालों के लिए दिक्कत होती है बस तो आपको मालूम होगे देखिएगा आपके जो बीड के अंदर आपके 6 subject होते हैं आपको 2 choice वाले जो है choice करने होते हैं बाकी 4 common होता है तो आप देखिएगा अलग अलग जो है आ लेकिन इसमें अभी थोड़ा सा और समय लग सकता है और ये नहीं पता कि आपका जो है इस साल से लागू हो पाएगा या नहीं हो पाएगा अभी ठीक है चलेगा इसके बाद यहां पे देखिगा कि आपको बीड करना चाहिए आपका बीटीसी करना चाहिए 2022 के अंदर यहां पे देखिगा बात की जाए सबसे पहले आपका फीस की तो देखिगा फीस लगबग दोनों की बराबर होती है इसमें ठीक है और इसके अलाबा प्राइवेट देखिगा दोनों में लगबग जो है पचास हजार के आसपास लगता फरस्टेर के अंदर चालिस जार आपकी 6,000 तो अलग-अलग कोलीज में होता फीस ठीक है थोड़ा सा डिफ्रेंस होता इसमें बाकी देखिगा अगर बात की जाए कि आपका बीड के अंदर कितनी बार पेपर होता है बीड के अंदर आपका दो बार पेपर इसमें कराय जाता है कुछ यूनिवेस्टी जो इ आपका इसमें किसमें जादा होगा तो देखिगा आप अगर बीटी सी करते तो आप जो है प्राइमरी और आप जूनियर के लिए अपलाई कर सकते अगर आपका सब्जेक्ट कंबिनेशन अच्छे से बरन रहा है तो आप देखिगा मेरे हिसाब से तो आप जो है बीड करना बैस्ट घएगा आपके लिए क्योंकि आप जो है टीजीटी का एक्जाम दे सकते हर देखिगा और तीसरे यह चोथे वर्ष जो है टीजीटी कि विकेंसी आती रहती है बाकी देखिगा आपका पीजीटी देखिगा अब भी देखिगा दिल्ली डी-स-ब के अंदर भी जार के आसपास वेकंसी आएगी तो आगे भी आती रहेगी ये इसके अलावा देखेगा आपका जो बीयो होता है आपका खंड शिक्सा अधिकारी होता है इसमें केवल और केवल आपके बेड़ वाले अपलाई करते हैं इसी के साथ आपका देखेगा यहाँ पे जैसे अधर चैट में जो वकेंसी निकलती है जिसे राज़ थान ए और भी आपका इस्टेट है तो वहाँ पे भी आपका बीयोड वाले अपलाई कर सकते हैं इसमें 6-8 यह आपका घ्जी वगरम है इसके बाद यहाँ पे देखेगा आपकी जो परसेंटेज है आपका देखेगा परसें यहाँ पर भी लगबग देखीगा आपका 90 से आपका जो 45 परशेंट तक आपके जो है नमबर दी जाते है कोलीज के द्वारा प्रेक्टिकल में बाकी आपको मेहनत जो करनी होते हैं केवल और केवल आपका थियोरी पर करनी होते हैं बाकी अगर आपने थियोरी मेहनत कर ली त तो आपको बेड़ करनी चाहिए क्योंकि आप अपनी महनत के बल पे यहाँ पे फिरी सीट आप निकाल सकते हो बेड़ के अंदर लेकिन आपका बीटी सी कर आप करोगे और परचेंटेज भी आपका ज्यादा नहीं तो यहाँ पे आपकी जो देखी जाएगी मेरिट आपकी ट आपके सो सो नंबर के आपका जो पेपर होते हैं दो पेपर आपका ठीक है सो नंबर का फर्श पेपर सो का आपका सेकिंड यह आपका पूरा चार सो नंबर का जो है आपका यह पेपर हो जाता है दोनों ठीक है इसी के आदार पर आपकी मेरिट बना जाती है और पिछले वर इस एक्जाम में कितनी रहती है आपकी या पर वन बाई थर्ड तीन कोईशन गलत करने पर एक आपका जो सही कोईशन होगा वो इसमें कटता है पूरी यूपी के अंदर कितनी फिरी सीट होती है आपका बेड के अंदर तो आपकी 10,000 फिरी सीट होती है आसानी से आप निकाल स